Hello students, how are you all? I hope you all are fine and safe at your home. बाड़को, गुजराती वीशय बनवा माटे तमे सव तैयार छो? तो चालो, हुँ धर्मिस्ट्या में आप सवनू ओनलाइन स्टडीज मां स्वागत करू छू? तो बाड़को, आजना आपना सेशन वन मां दोरण त्रण नी टेक्स्टबुक प्रमाणें आपने पेज नमबर 15 अने 16 नो अभियास करीशू? बाड मित्रो, तमारी टेक्स्टबुक प्रमाणें वर्साद आवे चेप्टर मां सरस्मजानी कविता आपेली छेू? चालो, तेक अभित्ता हूँ तमने समभडावू? अने पच्छी काव्यानी समझूती आपेशू? तो तमे सव तैयार छो? बर्साद आवे रमजम, वादडी चाले जमजम, बर्साद आवे रमजम, वादडी चाले जमजम, मोटा मोटा छाटा पड़ता, आब माधी नीचे खरता, आकाश गाजे धंगम, वीज चमकती चमचम, धर्ती नावी चादर ओढ़े, सुन्दर लीली चमचम, बर्साद ने सव रोज वधाओ, धोल वगाडी धंधंगम, बाड मित्रो, तमारे टेक्स्ट बुक माँ, चेप्टर टू, वर्साद आवे, पेज निमबर फिप्टीन उपर, सरस्मजानी कवीता आपेली छे, तेना उपर लखेलू छे, गीत साम्पडो अनेगाओ, लिसेन टू दे पोएम, एंड सेंगेट, हवे हूँ तमने पोएम सामबड़या पछी, सरस्रीते तेने समझावानो प्रयत्न करूछू, तो ध्यान्ती सामबड़ जो, वर्साद आवे रम जम, एनो मतलब ए, के ज्यारे वर्साद आवे, त्यारे चारे बाजू, जम गर्बानी रमजट जामेने, तेम सरस एवे रम जम भर्यू वातावरण थई जाई छे, वादड चाले जम जम, एनो मतलब ए थाए, के वर्साद पड़े, त्यारे वादड पण, जाने पाणी ने नीचे पाड़तू होई, तेम जम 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 जेवू वातावरण पैदा करे छे, त्यार पछी नी आपणी लाइन छे, मोटा मोटा चाटा पड़ता, एटले के वर्साद आवे, त्यारे खूब मोटा चाटा पड़े छे, आकाश एथी नीचे सर्ता आकाश माथी जाने सररर करता छाटा पड़ता होई तेवु वातावरन जोवा मडे छे आकाश गाजे धम धम इटले के वर्साद आवे त्यारे आकाश गगन धम धम अवाज करतू गाजतू होई तेवु लागे छे वीज चमकती चम चम एनो मतलब एथाई विजडी चम चम करती चमके छे धर्ती लीली चादर ओडे तेनो मतलब एथाई के धर्ती नी उपर वर्साद ना पाणी ना छाटा पड़ता सरस्मजानू लीलू घास उगी निकड़े छे अने ते लीलू घास उगी निकड़ता जाने के धर्ती ये लीली चादर ओडी होई तेवु आपणने लागे छे चादर ओडी धर्ती पड़े इतले के लिल्ला कलर नी चादर ओडी अने धर्ती सुई गई होई पड़ी गई होई तेवु लागे छे डम डम धोलवगडावो वर्साद ने सवधावो इतले के वर्साद नू आगमन थाई तेर डम डम दोलवगाडी ने वर्साद ने आपणी पासे आवबवा बदल अभार मान वो जोईये तेने वधावो जोईये तेने आवकार वो जोईये तो आ हती आपड़ी वर्साद आवे काव्यानी समझूती बाड़को काव्यानी समझूती समझे आपची अहिया तमारी टेक्स्ट बूक मा अमुक प्रश्णों आपेला छे अने तेने एकच शब्दमा जवाब आपीने मौखिक रिते चर्चामा लेवाना छे तो चालो ते प्रश्णों पन आपने डिसकस करी लईए पहलो प्रश्ण छे वर्साद केवी रिते आवे छे तो आपड़ो जवाब थशे रम जम प्रश्ण बीजो वादड केवी रिते चाले छे तो जवाब थशे जम जम प्रश्ण त्रण आकाश केवी रिते गाजे छे तो जवाब थशे धम धम विजडी केवी रिते चम के छे तो जवाब थशे चम चम त्यार पछीनों छिल्लों प्रश्ण चे डोल केवी रिते वागे छे तो जवाब थशे धम धम बाड मित्रो तमारी टेक्स्ट बूक ना पेज नंबर 16 उपर अमुक चित्रो आपेला छे अने अमुक व्यंजन ओडखवा माटे ना तमने सरस्मज्याना उदाहरण आपेला छे तो ते वाची ने हुँ तमने समझाओ चु अक्षर ओडखो अने रंग पूरो identify the word and fill colors in them तो अहिया एक चित्रा आपेलू छे जुओ व थी वर्शाध व थी वर्ड हवे तमारी टेक्स्ट बूक माँ व नी अंदर तमारे तमारो मन पसंद रंग पूर्वानों छे त्यार पचीनू चित्रा छे र थी रकाबी र थी रत आ चित्रमा तमारे र मा तमारो मन पसंद रंग पूर्वानों छे सथी सगडी सथी ससलू अने अंतमा दथी दडो दथी दफ्तर आमा तमारे द मा रंग पूर्वानों छे आजना सेशन वन मा वर्साद आवे पोएम आपणे सिख्या अने समझ्या तेना प्रमाने तमारे आ खाली जिग्या पूरो घरकाम मा करवानी छे एक खाली जिग्या पूरो एक्जाम्पल नी रीते तमने समझ्यावेली छे वर्साद आवे राम जम हवे तमारे पेज नंबर फिफ्टीन उपर थी कवीता वांची ने कवीता ना आधारे बाकी नी खाली जिग्या पूर्ण करवानी छे So students, read the poem from page number 15 and fill in the blanks. Here one has been done for you. Thank you.